गर्ल्स चलो इसको आगे बढ़ाएं।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चल जाएगा।
हाँ यही है वो, इसी को हायर करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ओह वाह, ये तो बहुत सुंदर और पतली है, बिल्कुल हमें जो चाहिए थी वैसी है।
चलो तुम्हें भी ले लिया।
तुम मुझ पे भरोसा कर सकते हो।
और बताओ अब आगे क्या है?
अच्छा तो क्रिस बताओ तुम्हें क्या लगता है?
पक्का नहीं है, लेकिन सोचना पड़ेगा।
इसमें सोचने वाली क्या बात है, वो हमारे टाइप की है ही नहीं। ये नहीं चलेगी, ये बहुत क्रीपी है। बाल देखो जमीन को छू रहे हैं इसके।
लंबे बालों से क्या दिक्कत है?
बहुत दिक्कत है, ये बिल्कुल स्टाइल से बाहर हो चुका है। इन बालों को काटना होगा।
क्यूटी, तुम ये क्या कर रही हो? तुम्हें इसके खूबसूरत बाल काटने की जरूरत नहीं है।
अरे वाह बहुत बढ़िया, ये तो बस एक परीक्षा थी, हम वैसे भी उसे लेने ही वाले थे।
शुक्रिया।
पापा, आप सच में इस तरह लड़कियों को परेशान नहीं कर सकते।
अरे शांत हो जाओ बेटा, और यहाँ पर आके आराम से बैठ जाओ। आगे कौन है, प्लीज आइए।
आज हमारे फैशन हाउस के लिए एक असली सेलिब्रेशन है। इस कास्टिंग में सिर्फ ब्यूटी रहेगी।
हमें जल्द ही उस नए कलेक्शन को लॉन्च करना होगा। हमारा फैशन हाउस पीछे रह गया है।
क्रिस, आखिर हो क्या रहा है? तुम्हारा दिमाग खराब है? हाँ
जाने मन परेशान क्यों हो?
मेरे बिना नए मॉडल का सिलेक्शन कैसे किया?
तुम मॉडलिंग के बारे में कुछ भी नहीं जानती, तुम कैसे शामिल हो जाओगी इसमें?
मैं तुम्हारी मंगेतर हूँ, समझे? हाँ, ऐसी चीजें हमें साथ में डिसाइड करनी है। हाँ?
ईवा, ये तूने क्या कर दिया? ये हमारा नया कलेक्शन था।
मैं तो वहाँ नहीं थी, इसीलिए वहाँ का कलेक्शन बंद करना होगा।
बस बहुत हो गया, तुमने जो ये किया है ना, इसके लिए मैं तुझे माफ नहीं करूंगा।
ठीक है, मैं सब कुछ खुद चला लूंगी, मुझे कोई रोकने वाला नहीं है। हाँ?
Girls ready? चलो फोटोशूट का टाइम हो गया है। कोई भी एक अच्छी सी पोज सोचो और बिल्कुल वैसे रहो। चलो। अरे वाह क्या बात है। मैं ऐसे शॉर्ट्स को ज़ारा एजेंसी भेजूंगी, वहाँ ऐसे शॉर्ट्स खा जाते हैं।
किटी, तुम्हारा शो कब है?
ओ हाँ, हमें तो तैयारी करनी पड़ेगी, वरना मिस्टर नीट जीना आराम कर देंगे।
ये मिस्टर नेट का कॉल नहीं है, ये मेरा है।
ओ ईवा, जाग गई तुम। आखिरकार हमें दर्शन देने का सोच ही लिया।
बस करो, इससे तुम्हारा कोई कनेक्शन नहीं है।
मिस किटी, ये कौन है और ये चिल्ला क्यों रही है?
मिलो जरा इससे।
मैं ईवा हूँ, क्रिस की मंगेतर और इस कंपनी की फ्यूचर की होने वाली बॉस। बंद करो।
<laughs> तुमसे मिलके अच्छा लगा ईवा।
सुनो लड़की, अब तुम यहाँ रुक सकती हो और तुम दोनों मुझे पसंद नहीं आए। अब जाओ, तुम्हें फायर किया जाता है।
क्या? ये नहीं हो सकता।
मिस्टर नेट ने खुद हमें चुना है, हम कहीं नहीं जा रहे।
मैं यहाँ की इंचार्ज हूँ और कोई मुझे परेशान नहीं करेगा, तो यहाँ से चले जाओ।
ईवा, तुम बहुत गलत बिहेव कर रही हो, शायद दूसरी गर्ल्स को बुरा लगे।
और तुम कौन हो? बस एक असिस्टेंट। तो तुम अपना मुंह बंद रखोगी, नहीं तो तुम्हें भी जाना होगा यहाँ से। बात समझ में आई क्या? देख लो क्या चाहते हो।
कितनी अच्छी कलाकार है। अब हम क्या करेंगे? मॉडल कैसे ढूंढेंगे? शो तो शुरू ही होने वाला है।
अब हम क्या करेंगे? हमें मॉडलिंग की नौकरी से निकाल दिया गया है।
यहाँ आने के लिए मैंने मुश्किल से कैश जमा किया था, अब मैं पूरी तरह टूट चुकी हूँ।
मैडम, क्या तुम हमारे शो में शामिल होना चाहोगे? हम ना इस सीजन का सबसे ज्यादा हॉटेस्ट कलेक्शन लाने वाले हैं।
यहाँ आने के लिए मैंने मुश्किल से कैश जमा किया था।
टीना, लिली, तुम दोनों रिहर्सल में क्यों नहीं हो और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो?
मिस्टर नेट, हमें फैशन हाउस से निकाल दिया गया।
हम यहाँ अटक गए हैं, समझ नहीं आ रहा क्या करें।
अब तुम्हें बाहर किसने किया? उनका दिमाग खराब है।
ईवा, आपके बेटे की फियांसे, वो अंदर आई और हमें निकाल दिया।
मैं अभी उससे बात करता हूँ, चिंता मत करो। हेलो क्रिस, ये सब क्या चल रहा है? ईवा आखिर मेरे मॉडल्स को क्यों निकाल रही है? उसे ऐसा करने किसने दिया?
क्या? क्या सच में? डैड, टीना और लिली को आप वापस लेकर आइए, मैं यहाँ पर संभाल लूंगा।
कौन बुला रहा है?
ईवा, मैंने तुमसे कहा था कि हमारे फैमिली बिजनेस से तुम्हें दूर रहना है।
डार्लिंग, यही तो मैं चाहती थी कि हमें बेहतर मॉडल मिल जाए।
छूने की हिम्मत भी मत करना।
तुम्हारा दिमाग खराब है। हाँ? जो मैं तुम्हारे लिए करती हूँ तुम अप्रिशिएट भी नहीं करते। तुम्हारा परिवार मुझे पसंद तक नहीं करता।
डार्लिंग, I am sorry, शायद मैंने तुम्हें जरूरत से ज्यादा डांट दिया, लेकिन मैं खुद डैड के साथ बात करूंगा।
गर्ल्स चलो तैयार हो। उम्मीद है तुम्हें याद होगा जो कुछ मैंने तुम्हें सिखाया है। चलो टीना, हाँ बहुत बढ़िया, ऐसे ही चलो। अरे मियाँ, इतना सो क्यों रही हो? आओ थोड़ा हिलो। Lily, very nice.
रुको।
ये क्या कर रही हो?
क्रिस्टी, सभी लड़कियां सीधी लाइन में चल रही हैं, तुम्हें रनवे नहीं दिख रहा है क्या?
लेकिन मैं तो ठीक चल रही थी।
ठीक चल रही थी, यहाँ ठीक चलना काफी नहीं है, वॉक परफेक्ट होनी चाहिए।
ठीक है, ध्यान रखूंगी।
वहाँ कोई गलती मत करना वरना बहुत मुश्किल में पड़ोगे। चलो सब बाहर निकलो।
अरे वाह लड़कियों, कमाल कर दिया, तुम लोग काफी सही हो। किटी की बातों पर इतना ध्यान मत देना बस।
मिस्टर नेट, आपको क्या हुआ है?
अरे ये तो बस एक मजाक था, काफी ज्यादा एक्साइटेड जो हूँ। इस बार का शो ना काफी बढ़िया जाने वाला है।
भगवान का शुक्र है कि आपने लड़कियां भेजी, वरना शो बर्बाद हो जाता। मिस्टर नेट,
मेरे दिल में काफी ज्यादा दर्द हो रहा है।
मिस्टर नेट, आप ठीक हो?
शायद मिस्टर नीट बीमार है।
डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा जल्दी।
हाँ हाँ, चलो कॉल लगाओ।
नहीं रुक जाओ, सब कुछ ठीक है, मैं बस थोड़ा सा थक चुका हूँ।
मिस्टर नेट, क्या सचमुच में आपको डॉक्टर की मदद की जरूरत नहीं है?
मैंने बोला ना कुछ नहीं हुआ, तुम लोग बस प्रैक्टिस करते रहो, वो चीज ज्यादा जरूरी है।
ठीक है मिस्टर नेट, लड़कियां बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करेंगी।
किटी, यहाँ पर जो भी है तुम क्रिस को नहीं बताओगे, ठीक है? मैं नहीं चाहता कि वो बिना वजह परेशान हो।
ठीक है मिस्टर नेट। उम्मीद है क्रिस शो के लिए तैयार होगा। मिस्टर नेट को फेलियर से बचाना होगा।
अरे नहीं, ड्रेस शो के लिए तैयार नहीं है, इन्हें फैक्ट्री में भेजना ही भूल गए। अब क्या होगा?
क्रिस, क्या सीन है यहाँ?
मैंने डैड को डिसअपॉइंट किया, मैं तो गया।
क्रिस, थोड़ा रिलैक्स करो और बताओ आखिर हुआ क्या है।
हाँ, मैंने पैटर्न और सैंपल भेजे थे, इंटरनेट के एरर की वजह से वो गए ही नहीं।
ओह नो, शो बर्बाद हो गया क्रिस।
अरे नहीं, डैड ने मुझ पर इतना भरोसा किया और मैंने ऐसा गुल खिलाया।
रुको एक मिनट, मेरे पास फैक्ट्री में कांटेक्ट है, शायद वो हेल्प कर दे।
लेकिन हम क्या कर सकते हैं?
तो जो भी सिलवाना है फटाफट भेज दो वहां पर।
ये रही वो वाली फाइल, मैं भेजता हूँ। ये लो।
ओके, ये फाइल्स मैं अमांडा को भेज रही हूँ, बस अपलोड हुआ। हाँ, हो गया अपलोड। चलो अब उसको जाकर ढूंढते हैं और उसको इन्फॉर्म करते हैं।
ठीक है।
ओ, तो ये बात है। हाँ, तो मेरे लिए उसके पास टाइम ही नहीं है। कोई बात नहीं, किटी के लिए है। ये क्या है? तो बस मैं हूँ जिसके पास टैलेंट है। मैं शो को खराब होने नहीं दूंगी। अब सब मैं करूंगी। हा हा हा।
अच्छा तो भाई और बहनों, मेरा फैशन हाउस लेकर आया है इवनिंग ड्रेसेस का नया कलेक्शन। तो अब चलिए दोस्तों, अपना प्रोग्राम शुरू करते हैं।
अरे यार, ये सब क्या बकवास है।
किटी, तू ये देख रही है ना?
ये वो नहीं है जो हमने अमांडा को भेजा था।
हम तो गए काम से।
ब्रावो, कमाल है, ये सुपर स्टाइलिश है। हाँ।
ये सब मेरी डिजाइन नहीं है क्रिस, ये सब क्या हो रहा है?
डैड, मुझे नहीं पता।
माफी चाहूंगा, माफी चाहूंगा, ये गलतफहमी है। हम दरअसल एक स्टाइलिश कलेक्शन दिखाना चाहते थे।
हमें ड्रेस दिखानी थी पर कोई मौका नहीं मिला। मुझे तो लगता है अट्रैक्शन पाने के लिए हमें फैशन शो को कूल बनाना चाहिए।
अरे ये तो बेकार है, इसे कौन पहनेगा? बावड़े हो गए हो क्या? चलो दोस्तों।
ठीक है डैड, सब लोग चले गए और शो बेकार हो गया।
तो तुम लोग, तुम्हारी हिम्मत कैसे मेरा शो बिगाड़ने की? तुम्हें वार्न भी किया था, तुम्हें समझ नहीं आया था क्या?
तुम्हें कुछ समझ में नहीं आता। मेरा प्लान अच्छा था, तुम्हारी ये ऑडियंस मूर्ख थी।
तुम दफा हो जाओ यहाँ से।
यहाँ से निकलो, मैं भी तुम्हें प्रवचन देने वाला हूँ।
मिस्टर नेट,
डैड को क्या हुआ? क्या आप ठीक है?
अरे वो दिल की प्रॉब्लम है, हमें डॉक्टर को बुलाना होगा।
क्या मतलब है, फिर से दिल पर दौरा पड़ा है?
क्रिस, ये सब बात में अभी तुम्हारे फादर को बचाना है।
ओह, ये नेट हमेशा बीमार क्यों हो रहे हैं? ड्रामा कर रहे हैं हमेशा की तरह।
बाहर निकल जा, तुझे समझ नहीं आता तू क्या कर रही है।
हेलो एम्बुलेंस, जल्दी आ जाओ, यहाँ पर कोई बीमार है, दिल की प्रॉब्लम लग रही है।
पापा, अरे नहीं, ये हमारे साथ ही क्यों हो रहा है पापा?
हे सुनो, तुम मिस्टर नेट के बेटे हो ना?
मैं उनका बेटा हूँ, क्या इनका इलाज हो सकता है?
रिपोर्ट सही नहीं आई है, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे इनको कोमा से निकालने की, पर पक्का नहीं है।
तुम्हें जितने पैसे चाहिए बताओ मुझे, मैं सब दूंगा, बस पापा को बचा लो। पापा।
मिस्टर नेट कैसे हैं? वो ठीक हो जाएंगे?
किटी, मुझे नहीं पता।
अब हम क्या करेंगे क्रिस?
मुझे नहीं पता था कि पापा को इतना दर्द होगा। फैशन हाउस से अब मैं उनके बिना कैसे करूंगा?
क्रिस, तुम्हें ही कंपनी को संभालना होगा, वरना सब कुछ बिगड़ जाएगा।
तुम सही कह रही हो, जब पापा कोमा से उठेंगे तो उन्हें प्राउड फील होगा मुझ पर।
मैं तुम्हारे साथ रहूंगी और तुम्हारी हर मदद करूंगी।
शुक्रिया किटी, तुम सच्ची दोस्त हो। मैं खुश हूँ कि पापा के पास ऐसी असिस्टेंट है।
मैसेज आया कोई। ओह नो, तुम्हारी फोटोशूट का टाइम हो रहा है, ये कैंसिल कर दे इसे।
नहीं, मत करो, हमें एक दूसरे के साथ मिलकर कंपनी को चलाना होगा।
हे, माफी चाहती हूँ, आने में थोड़ी देर हो गई, कुछ जरूरी काम निपटाने थे।
हाँ, मिस्टर नेट कहाँ है? क्या वो फोटोशूट में होंगे?
हाँ, पापा बिजी हैं, हम उनके बिना शूटिंग शुरू कर सकते हैं।
ठीक है।
यहाँ है लड़कियाँ।
क्रिस, हम तुम्हें चेयर पर बिठाएंगे और लड़कियां तुम्हारे दोनों तरफ खड़ी हो सकती हैं।
बहुत बढ़िया करते हैं फिर।
ये बहुत जबरदस्त होगा, मैगजीन में फोटो देखने का मुझसे इंतजार नहीं हो रहा है।
सच में शॉट्स बहुत जबरदस्त होंगे, खास करके तुम्हारे पास स्टेट के सबसे सुंदर मॉडल्स हैं।
क्या? और ये सब क्या हो रहा है?
ईवा, थोड़ी देर रुक जाओ, क्रिस का फोटोशूट है।
ऐसा क्या? और तुमने मुझे बुलाने के बारे में भी नहीं सोचा?
ईवा, ये गलत टाइम है तुम्हारा।
क्या? तुम दोनों निकलो यहाँ से अभी। मैं आऊंगी अपने होने वाले मंगेतर के साथ मैगजीन पर।
ये वह पागल है।
क्या बकवास है ये।
माफी चाहती हूँ, लेकिन ऑर्डर स्पेसिफिकली मॉडल्स के लिए था। और ये लेडी कौन है?
तुम्हें अभी तक नहीं पता मैं कौन हूँ? ठीक है, तो मैं बताती हूँ अभी।
मिस सिंडी, इतना ही काफी होगा अभी के लिए। आइए मेरे साथ।
तुम्हें क्या लगता है यहाँ पर क्या हो रहा है? जो तुमने किया था वो काफी नहीं था।
और मैंने क्या किया? हाँ, कुछ भी तो नहीं किया ना। मेरी मदद के लिए thank you तो बोल सकते थे।
बस बहुत हुआ। अगर तुझे मेरी फियांसे बने रहना है तो ये सब प्रॉब्लम क्रिएट करना बंद कर।
सच कह रही हूँ मैं, ये फैशन हाउस मेरे बिना डूब जाएगा।
ओह गॉड, मिस्टर नीड के बिना ये बहुत मुश्किल है। उम्मीद है कि पूरा शो आराम से निकल जाए। मैं क्रिस की मदद के लिए कुछ भी करूंगी।
किटी, हम फिटिंग के लिए तैयार हैं।
ओह गर्ल्स, अच्छा है तुम लोग जल्दी आ गई। हमारे पास ना टाइम कम है, तो चलो मेजरमेंट ले लेते हैं।
उम्मीद है तुमने ज्यादा नहीं खाया होगा। हमारे लिए फिगर सब कुछ होता है।
मुझे लगता है मुझे शायद थोड़ा वेट कम करना चाहिए।
तुम्हें वेट लूज क्यों करना है? तुम लोग बहुत ज्यादा पतली ऑलरेडी हो।
किटी, तुम मजाक कर रही हो है ना?
ओ, क्रिस ने ईवा को चुना वाइफ बनने के लिए तुम्हें छोड़कर।
और नहीं तो क्या, ईवा तो बिल्कुल बेकार है, उसे तो मॉडलिंग की ABCD भी नहीं आती है।
अरे यार, तुम लोग भी ना।
क्रिस को एक मॉडल चाहिए, तुम जैसी लड़की उसके लिए बिल्कुल परफेक्ट होगी।
सच में क्रिस की असिस्टेंट तो फुल ऑन हॉट है। लगता है किटी और क्रिस एकदम परफेक्ट कपल होंगे।
बस, क्या बकवास लगा रखी है ये? मैं बस क्रिस की मदद कर रही हूँ, हमारे बीच कुछ रोमांटिक नहीं है।
चलो तो फिर किटी और क्रिस को सेट करते हैं, ये तो एक एपिक होगा।
हाँ, चलो करते हैं।
हाँ, चलो बस करो। यहाँ पर फिटिंग चल रही है या फिर मैच मेकिंग चल रही है?
तुम इतने गुस्से में क्यों हो? क्या हुआ? क्रिस पे दिल आ गया क्या?
पागल हो क्या?
अच्छा बस, बहुत बकवास हो चुकी। चलो सब लोग फिटिंग पर ध्यान दो।
हाँ हाँ, ला ला ला।
क्या
हाँ।
यहाँ पर क्या हो रहा है?
मिस सीवा, मैं बस साफ सफाई कर रही हूँ।
मुझे फर्क नहीं पड़ता तुम क्या कर रही हो, पर ये तुमने क्यों पहना हुआ है?
ओ, मुझे ये कचरे के डब्बे में मिले। सोचा कोई पसंद नहीं करेगा तो मैंने ले लिए।
हाँ? क्या कहा? मेरे शो के लिए स्टाइलिश कपड़े कचरे के अंदर? क्या मजाक है ये, कैसे पहुंचे वहां?
मुझे नहीं पता, बस ऐसे ही मिल गए मुझे।
हाँ, तुरंत उतार दो इन्हें। मैंने क्या कहा था तुम्हें?
माफी चाहती हूँ, लेकिन ये मेरी गलती नहीं है।
तुम जैसे लोगों को इन कपड़ों में देखना कोई पसंद नहीं करेगा। निकलो यहाँ से,
ठीक है, फिर माफी चाहती हूँ।
निकल जाओ। मेरा कलेक्शन इन्होंने फेंक दिया। क्रिस और किटी ने ऐसा क्यों किया? अब मैं इन्हें बता के रहूंगी।
हेलो मिस्टर टाइलर, क्या डैड के बारे में कुछ खबर है? क्या उनमें कोई सुधार आया? हाँ, हम इंतजार करेंगे। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
क्रिस, ये सब क्या हो रहा है?
हाँ।
जो तुम कर रहे हो ये बिल्कुल अच्छा नहीं है।
फिर से क्यों परेशान कर रही हो? क्या बात है?
कोई पागल है जो मेरा कलेक्शन फेंक रहा है। पागल है क्या?
पता नहीं ये बेकार कपड़े कहां से लाई।
तुम भी मेरे कपड़ों को बेकार बोल रहे हो। तुमने ऐसा कहा?
तो ये वो कपड़े हैं जिससे तुमने हमारा शो खराब किया था।
नेट ने सारा शो खराब किया। उसने रनवे में चढ़कर सबको भगा दिया था।
मेरे डैड के बारे में ऐसा मत बोलो, वे जीनियस है और तुम एक नंबर की बेवकूफ।
ओह, तो मैं बेवकूफ हूँ। हाँ, बेवकूफ हो ना तो मैं यहाँ से जा रही हूँ, समझे?
स्वीटहार्ट, मुझे माफ कर दो, देखो गलती से निकल गया।
हाँ, तुम मेरी कदर नहीं करते। मैं इतनी मेहनत कर रही हूँ इस फैशन शो के लिए, मैंने कितनी मेहनत की है और तुम।
चलो लड़ाई झगड़ा छोड़ देते हैं, क्योंकि हम दोनों को मिलकर ही इस कंपनी को संभालना है, तुम समझ गई ना?
पता है, पर मैं अब भी नाराज हूँ।
तो तुम ही बता दो मैं कैसे ये सब सही करूं।
मुझे रनवे पे मॉडल के साथ वॉक करना है।
क्या सच में?
हाँ या ना? फिर तुम शर्मिंदा हो, तुम चाहते ही नहीं कि मैं मॉडल बन जाऊं। हाँ
नहीं, बिल्कुल नहीं मेरी जान। अगर तुम करना चाहती हो गर्ल्स के साथ प्रैक्टिस करो।
हाँ, शुक्रिया हनी, मैं तुम्हें माफ करती हूँ।
मियाँ, क्या तुम बिलीव कर सकती हो कि हम सच में एक फैशन हाउस में हैं?
पता है, ऐसा लग रहा है जैसे मैं सपना देख रही हूँ।
ओहो, हेलो लड़कियों, शो के लिए जल्दी तैयार हो जाओ।
अरे वाह, इतना सब।
मैं बस थोड़े डोनट और मिठाई लेकर आई हूँ।
हमें नहीं खाना चाहिए ये, हम तो मॉडल्स हैं ना।
ओहो, लेकिन प्रैक्टिकली देखा जाए तो तुम बिल्कुल हड्डी हो, थोड़ा खा भी लोगी तो क्या हो जाएगा?
क्या तुम सच में ऐसा कह रही हो?
ओह, मैं बता रही हूँ ना, मैं तो बस ऐसे ही फैशन इंडस्ट्री में आई हूँ।
ये तो कितना अच्छा खाने में है।
बाय the way girls, कल मैं तुम्हारे साथ रनवे पर वॉक करने वाली हूँ। मैं मॉडल क्रू में हूँ।
अच्छी बात है।
खाते रहो, रुको नहीं, बाकियों को भी दे सकते हो तुम आराम से, ठीक है ना?
हाँ शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।
जल्दी ही तुम इन कपड़ों में फिट नहीं होंगी, फिर क्रिस और मैं तुम्हें निकाल देंगे, मजा आएगा।
अच्छा तो अब तुम ये ले लो और ये मैं ले लूंगी। हाँ
समझ गई।
लेडीज एंड जेंटलमैन, आपने हमें दोबारा मौका दिया, इसके लिए बहुत शुक्रिया। तो जी हाँ दोस्तों, एनिमल प्रिंट्स के ऊपर आज शो दिखाएंगे हम सब।
क्रिस, ईवा कहाँ है? क्या इस बार शो क्रैश नहीं करेगी?
नहीं, वो इस बार मॉडल बनी हुई है।
क्या कहा? अच्छा, क्या बात है। लगता है यहाँ जमीन फटेगी।
शायद सब कुछ ठीक हो जाए या फिर सब खत्म।
कहाँ जा रहे हो गधे घोड़ो, पागल लोग कहीं के। थोड़ा अपने दिमाग को खोलो, थोड़ी सी अकल आ जाएगी। हाँ।
क्रिस, फिर से सब लोग वापस जाने लगे हैं।
हाँ, फिर से शो खराब हो गया। मैंने ऐसे कैसे होने दिया?
ओ बेवकूफ लोग, कहाँ जा रहे हो? चलो आओ, जल्दी से मेरी अच्छी तस्वीरें ले लो, मैं यहाँ की टॉप मॉडल हूँ।
ये वाह, तुमने सब बिगाड़ दिया।
अरे यार, हमने फिर से सब खराब कर दिया, वो भी ईवा के कारण।
मिस्टर क्रिस, आपको अपनी फियांसे से डील करनी होगी।
ये सब कुछ बिगाड़ देती है, एक नंबर की बेवकूफ है।
अरे सुनो बेवकूफ लोगों, तुमने मेरी नाक में दम करके रख दिया है।
चलो घर चले।
मुझे तो लग रहा है कि क्रिस ने अपने फियांसे से लड़ाई कर ली है।
हेलो डैडी, शुक्र है अब फिर से लौट आए डैडी। अभी भी तुम्हें अच्छा महसूस हो रहा है ना? आप वापस लौट रहे हो, जल्दी आप हमारे साथ होंगे। कल हमने एक शो रखा था, ईवा ने फिर से सब कुछ बिगाड़ दिया। अरे ये क्या हो रहा है? अरे ये क्या हो रहा है? ये हिल क्यों रही है?
ये क्या हो रहा है?
मिस्टर टाइलर, मेरे पापा को क्या हुआ बताओ? ये मशीन अचानक ऐसे बोलने क्यों लगी?
उनकी पल्स बहुत तेज है और ये इनके लिए अच्छा नहीं है।
ये नहीं हो सकता। पापा, पापा,
हमें इनको जल्दी आईसीयू में लेके जाना होगा। तुम जाओ यहाँ से।
माफ कर दो, मैंने ये क्या कर दिया पापा?
ओह सच है दोस्तों, यही तो जिंदगी का असली मजा है।
हमने पहले मजा क्यों नहीं किया?
मुझे तो अब लाइफ का असली मजा आ रहा है।
तुम सब लोग यहाँ क्या कर रही हो? मैं तुम्हारा जिम में वेट कर रही थी।
क्या? नहीं, आज हम जरूर वर्कआउट स्किप कर रहे हैं।
ये सब क्या है? मिठाइयाँ? तुम लोग जानते हो ना कि तुम ये सब नहीं खा सकते हो?
ईवा ने कहा हम बहुत पतले हैं।
और तुमने भी तो यही कहा था, तो हमने सोचा कि क्यों ना रिलैक्स कर लें।
तुम लोग किसकी बातों में आ गए हो? ईवा ऑब्वियसली तुम्हें बेवकूफ बना रही है।
ईवा हमें क्यों मोटा करना चाहेगी?
वो तुमसे नफरत करती है, पता होना चाहिए तुम्हें ये।
मेरा तो आज का फुल हो गया।
अभी के अभी सबके सब जिम में चलो, किसी को यहाँ पर मोटी मॉडल नहीं चाहिए। उठो, चलो उठो यहाँ से, उठो जल्दी, चलो।
तुम जाओ, मैं सोना चाहती हूँ।
शर्म नहीं आती तुम लोगों को? मिस्टर नीट के बिना हमारा फैशन हाउस बिखर रहा है। चलो चलो जिम में चलो, जल्दी कदम बढ़ाओ।
यार ये तो गलत हुआ, न्यूज़पेपर ने हमारे फैशन शो की इज्जत उछाल दी।
बेबी देखो, <laughs> न्यूज़पेपर में मेरे बारे में लिखा है।
मैंने देखा।
लगता है मैं फेमस हो जाऊंगी और अब तुम्हें मॉडल मिलने में मदद मिलेगी, है ना?
ईवा, तुम्हें अंदाजा भी है तू हमारी कंपनी के साथ ये सब मजाक क्यों कर रही है?
तुम तो मुझे देख के हंसते हो। <laughs> जब तुम मुझे देखकर हंसते हो तो तुम्हारे डैड मुझे देख के खुश कैसे होंगे? <laughs>
बस ईवा, मैं थक चुका हूँ, मैं ब्रेकअप कर रहा हूँ।
<laughs> क्रिस, बेकार बातें बंद करो, तुम मुझे नहीं छोड़ सकते, मुझे जाना है।
मैं तुम्हें छोड़ चुका हूँ, मैं तेरा चेहरा देखना नहीं चाहता।
क्या तुम्हारे लिए इतना कुछ करने के बाद तुमने ये सिला दिया? ये
मुझे अंदाजा नहीं था तो इतनी बुरी होगी।
हाँ, कोई चांस नहीं है, मेरी है।
चलो मेरी अंगूठी दो, तुझे मेरी फैमिली से कुछ नहीं मिलेगा।
हाँ? क्रिस, तुम्हारी फैमिली के लफंगे, मैं तुमसे नफरत करती हूँ। तुम्हें और तुम्हारे डैड को तो मैं देख लूंगी।
चलो तुम्हारे मुंह से कम से कम सच तो सुना, अब निकल जाए यहां से।
अच्छा, बस यही रह गया था कि मैं तुम्हें डम करूं।
कोई बात नहीं, मुझे फैशन हाउस को ठीक करना होगा। मैं एक नया शो करूंगा और मेरे डैड को प्राउड फील होगा। I hope सब कुछ टाइम पर हो जाए। और ये स्केचेस रेडी है और ड्राइंग बस सबको सिलना बाकी है।
अरे लगता है मैं गलत कमरे में आ गई हूँ।
अरे नहीं, मैं सो गया।
मैं बाथरूम ढूंढ रही थी, मैं इस कमरे में गलती से आ गई हूँ।
अरे यार, अब शो का क्या होगा? मेरी तो ड्रेस ही नहीं सिली हुई है, फिर से सब कुछ बेकार हो जाएगा। सिर्फ 2 घंटे बचे।
क्रिस शांत हो जाओ, क्या चल रहा है?
मैं पूरा बेकार हूँ, मेरे डैड को मुझ पर कभी नाज नहीं होगा।
रुको, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। क्रिस रुक जाओ।
हम नहीं कर पाएंगे, तू तो सिर्फ एक मॉडल है।
देखो मैं यहाँ हूँ, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी, बिल्कुल भी नहीं। और सुनो, मुझे सिलाई सीखने का शौक है।
सच में सिलाई आती है? मजाक मत करो।
देखो मैं तुम्हारी मदद के लिए तैयार हूँ, चलो तुम्हारे कलेक्शन पे काम करते हैं।
तू मेरे लिए ये सब क्यों करेगी?
वही तो, तुमने मेरे बालों को कटने से बचाया था, तो अब मेरी बारी है तुम्हें बचाने की।
लेकिन रुको, अभी तो 3 बजे हैं, हमारा शो 6 बजे, हम नहीं कर पाएंगे।
अरे हम कर लेंगे, परेशान मत हो।
कहाँ चली गई है टीना? किसी ने उसे देखा है? वो गायब कहाँ हो गई?
नहीं, टीना तो कल बाथरूम गई थी, वो अभी तक वापस नहीं आई है। हम क्या करें?
अब तो 9 बज गए हैं, शो का टाइम हो रहा है। इनको हो क्या गया है?
मुझे तो लगता है Crazy Ghar का ये फैशन शो फिर से फेल हो जाएगा।
क्रिस कहाँ पर है, किसी को पता है? कुछ हुआ है क्या?
यकीन नहीं होता, हमने सब कुछ टाइम पर कर लिया।
क्रिस,
टीना,
तुम नहीं मानोगी कि टीना ने ड्रेसेस सिलने के लिए मेरी मदद की।
ये कैसे हो सकता है? वो तो मॉडल है।
क्रिस, और वो तुम्हारी उस फैन से ईवा का क्या हुआ? उसने तुम्हारी मदद क्यों नहीं की?
हो गया।
ओह my God, ये तो कुछ नया है।
ना, बाद में बात करते हैं, अभी हमें शो के लिए चलना है और तैयार होना है। चलो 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 चलो।
सच बताओ टीना, क्या तुम्हें पता नहीं कि क्रिस का अभी ब्रेकअप हुआ है और तुम अभी से ही उस पर चांस मार रही हो?
सच में? मैं तो बस मदद करना चाह रही थी।
अच्छा, लगता है तुम्हें पूरा चांस मिल भी गया।
कमाल करते हो, बेवकूफों पे विश्वास है। चलो ठीक है, चलो। हाँ हाँ, चलो देखते हैं कि वसीयत में क्या लिखा हुआ है।
अरे अरे, तुम यहाँ क्या कर रही हो?
कुछ नहीं, बस क्रिस को मिलने आई थी और कुछ नहीं।
तुम्हारे हाथों में वहाँ क्या है?
तुम्हें इतनी फिक्र क्यों है? अपना काम करो।
मैं अभी मिस्टर क्रिस को कॉल कर रही हूँ।
हाँ, बताओ उसे, कह देना कि तुम ही हो जिसने मुझे देखा और चाबी भी दे दी।
पर ये तो सच नहीं है।
क्या कोई मानेगा?
ठीक है ठीक है, अगर कोई पूछता है तो मैंने तुम्हें यहाँ नहीं देखा और मैंने साफ कर दिया था।
तो फिर जाओ ना।
हाँ।
वसीयत में क्या है? वसीयत का हिस्सा कहाँ था? हाँ, एक बड़ा हिस्सा तो ईवा को जाता है। अरे वाह, वो मुझे एक हिस्सा देना चाहते थे। मगर एक और बात है, नेट कोमा से बाहर आके वसीयत दोबारा लिखेगा। नहीं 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 नहीं। ट्रेजेडी, सच में क्या ट्रेजेडी है।
हेलो, और तुम कौन?
हाँ, मैं ईवा हूँ, क्रिस की पत्नी। मिस्टर नेट की जांच करने के लिए आई थी क्योंकि वो नहीं आ सके।
अच्छा है कि तुम यहाँ हो।
उनकी हालत कैसी है? कोई सुधार हुआ?
ऐसा लग रहा है हमने सब कुछ कर लिया और अब हम सब भी भगवान के भरोसे ही हैं। और शायद ऐसा भी हो जाए कि वो कुछ दिनों में होश में आ जाएं।
ये तो ठीक नहीं हुआ।
उनकी पल्स बहुत तेज है और ये इनके लिए अच्छा नहीं है।
हाँ हाँ, कोई बात नहीं। हेलो मिस्टर नेट, तुम्हारा बेटा छोड़ के चला गया। अच्छा ही हुआ, लेकिन मैं तो इसे चलने नहीं दूंगी।
सोच रही हूँ क्यों ना मैं ये तार यहाँ से निकालूं, है ना? ठीक है ना? ठीक है, ये तो काम करेगा। <laughs>
तुम क्या कर रही हो? हाथ हटाओ। तुम उसे छू भी क्यों रही हो? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई?
वो क्रिस बस मिस्टर नेट को हेलो कह रही थी।
मुझे पता है तुम यहाँ क्या कर रही हो, मैंने सब सुन लिया। बाहर निकल जाओ वरना मैं पुलिस को बुला लूंगा।
नहीं क्रिस, तुम गलत समझ रहे हो, मैं तो बस जांच करने आई थी यहाँ।
हमारी कंपनी से तुझे कुछ नहीं मिलेगा।
ओह गॉड, ये तो बवाल हो गया। क्रिस अभी तक नहीं आया और लोग हॉल में इकट्ठा हो रहे हैं।
मुझे तो लगता है शायद उसमें कुछ गड़बड़ है।
ओह, फिर शायद क्रिस को भी ठीक महसूस नहीं हो रहा होगा।
तालियां बजाऊं क्या तुम्हारे लिए? मुझे क्रिस को कॉल करना पड़ेगा।
हम शो को रद्द नहीं कर सकते हैं, ये सब मिस्टर नेट के लिए है। फैशन कलेक्शन को अच्छे से प्रेजेंट करना होगा।
हेलो क्रिस, कहाँ पर हो तुम? हाँ, क्या ये क्या हो रहा है?
क्या हुआ? क्रिस कहाँ है?
क्रिस ने कहा कि वो बिजी है और फिर फोन काट दिया। मुझे नहीं पता क्या हो रहा है, सब खराब हो गया।
लेकिन हम बस इस शो को रद्द नहीं कर सकते।
ठीक है, चलो सब लोग, मैं तुम सब लोगों को अच्छे से सजा दूंगी। हमें कुछ भी करके इसका हल निकालना ही होगा। अरे यार, क्रिस नहीं आया अब तक, देर हो रही है। लगता है मुझे ही शो स्टार्ट करना होगा।
लो मैं आ गया हूँ दोस्तों।
क्रिस, तुमने कितनी देर कर दी, देखो कितने लोग आ गए यहाँ।
हाँ समझ गया, लेकिन मैं ट्रैफिक में फंस गया था। अभी तुम सीट पर जाओ, जल्दी बैठो। हेलो दोस्तों, आप लोगों ने हमारी कंपनी को बहुत सपोर्ट किया, जिससे मेरे डैड का काफी नाम हुआ, लेकिन वे कोमा में हैं।
मिस्टर नेट, और की जरूरत नहीं है।
ठीक हो गए।
और ये शो सिर्फ पापा के नाम पर।
देखो कितने लोग इंटरेस्टेड हैं।
हाँ जरूर, ये कलेक्शन जरूर हिट हो जाएगा।
अच्छा हुआ ईवा यहाँ नहीं है, वरना वो तो सब कुछ बिगाड़ देती।
ब्रावो! अरे वाह, तालियां बज रही है। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया हमें सपोर्ट करने के लिए, और जरूर ये कलेक्शन हिट हो जाएगा।
अच्छा काम किया बेटा।
मिस्टर नेट, आप ठीक हो गए?
डैड, आप यहाँ कैसे पहुंच गए?
अब मुझे अच्छा लग रहा है। मैंने सुना तुम मेरे लिए शो कर रहे थे, तो मैं पीछे कैसे हट सकता था?
डैड, ये तालियां सिर्फ आपके लिए है।
अरे बिल्कुल नहीं, ये तालियां हम सभी के लिए है।
और किसी ने मेरी मदद की है जिसके बिना ये ना होता।
हाँ मैं उसे जानता हूँ, ऊपर आ जाओ।
किटी बिल्कुल हाँ, और टीना ने सिलाई की।
अरे वाह, फिर तो टीना के बिना ये सब बिल्कुल भी मुमकिन नहीं हो पाता।
टीना के लिए तालियां हो जाए।
शुक्रिया, मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ।
हुर्रे, ये सबसे कमाल का शो है। ये! अरे वाह, मैं कवर पर हूँ। हमारा फैशन हाउस सब जगह है, मतलब सारी मैगजीन के फ्रंट पेज पर।
क्रिस, तुमने बुलाया?
हाँ thanks, तुमने जो किया उसके लिए मैं thanks कहना चाहता हूँ। तुमने कमाल कर दिया।
अरे बस थोड़ा सा सपोर्ट किया है, कुछ खास नहीं।
तुम्हारे बिना ये सब ना होता, और हमारा ये शो साथ में हुआ।
क्रिस, मैं तुम्हें उस वर्कशॉप में अकेले नहीं देख पा रही थी, तुम वहां पर बहुत परेशान हो रहे थे।
और हम साथ मिलकर आगे भी कमाल करेंगे।
ये सब क्या हो रहा है बेटा, मुझे भी कुछ बताओ ना।
पापा, हम तो सिर्फ मैगजीन पर अपनी फोटो देख रहे थे।
बहुत बढ़िया। और मैंने कंपनी की वसीयत को फिर से लिख दिया।
तो इसका मतलब है ईवा को कुछ भी नहीं मिलने वाला।
अब लगता है कि मुझे अपनी वसीयत में एक नई दुल्हन को ऐड करना पड़ेगा।
<laughs>
पापा, लगता है आप अपने पुराने वाले स्टाइल में वापस आ गए जब आप सक्सेसफुल थे।
अच्छा ठीक है, अब मैं जा रहा हूँ। मैं किटी के साथ एक नई कलेक्शन को फाइनलाइज करना चाहता हूँ। <laughs>
तो फिर मैं भी चलती हूँ, मुझे लड़कियों के साथ जिम जाना है।
टीना हमारा हुआ नहीं अभी।
तो फिर हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे नए कलेक्शन पे।
<laughs>
<laughs> ये तो रुक ही नहीं रहा है, हंसी ही नहीं रुक रही। हाँ,
पता नहीं हम जीत भी <laughs> ये मैं क्या क्या बोले जा रहा हूँ सीरियसली।
उसको पूछो ना उसका डायलॉग क्या है।
<laughs> ये हमेशा डायलॉग गलत बोलता है।
ऐसे भी क्या बात कहती है।
तो मैं क्या करूँ यार, ये पूरी सिचुएशन ही बहुत फनी है यार।
अबे तो ध्यान रखना, पता भी है कितनी बार हम रिकॉर्ड कर चुके हैं। <laughs>
अब मैं क्या करूँ?
और मेरा डायलॉग मैं तो भूल गई हूँ।
ये सब क्या बकवास चल रही है यहाँ? <laughs> हाँ वही डायलॉग है।